Welcome to swing trade. Friends, अभी जो ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें कोई एक पर्टिकुलरली कोई एक stock का रिकमेंडेशन नहीं है। मैं ना एक कोई भी stock का नाम जो बता रहा हूँ कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, लेकिन मैं इतना बताना चाहूँगा, जो भी कंपनी का नाम मैं बताऊँगा, जो भी कंपनी का हम अभी चार्ट देखेंगे, जो भी एनालिसिस करेंगे, जो भी बात करेंगे, वो कंपनी सब फंडामेंटली स्ट्रांग है। तो उसको लेके हमारा मन में जो अभी मतलब डाउट चल रहा है कि ये कंपनी में क्या हो सकता है आगे, इतना दिन से होल्ड करके रख रहा हूँ, मूवमेंट नहीं हो रहा है, क्या करूँ, ये जो चीज़ होता है ना, ये जो पेशेंस, अगर हमारा मन मतलब हमारा अंदर अगर पेशेंस नहीं है तो फिर मार्केट से हम पैसे नहीं बना सकते हैं फ्रेंड्स। ओके, तो इस चीज़ के बारे में हम डिस्कशन करेंगे, कौन सा कौन सा stock है, कौन सा कौन सा stock को कितना दिन तक हमने होल्ड किया है, हाँ तो क्या हुआ उसके बीच में, वो सारा स्टोरी अभी बताऊंगा। इस हर एक stock के बारे में बात करेंगे। उससे पहले मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। ओके फ्रेंड्स, अभी ये जो stock के बारे में मैं बताना जा रहा हूँ, तो ये सारे stock में मैंने भी पोजीशन बनाया हुआ है, लेकिन मेरा मन में कभी एक भी बार डाउट नहीं आया कि ये stock नहीं चलेगा, इतना दिन से क्यों होल्ड करके रखा हूँ। मेरा मन में कभी भी ऐसा डाउट नहीं आया, क्योंकि मैंने काफ़ी साल से मैं investment कर रहा हूँ, काफ़ी साल से swingtrade कर रहा हूँ, तो मेरे को मालूम है कि ऐसे सिचुएशन आता है। कई बार क्या होता है कि टारगेट हमारा दो महीने में कंप्लीट हो जाता है, एक एक हफ्ते में टारगेट मिल जाता है, लेकिन कई बार हमें क्या करना पड़ता है कि सिक्स मंथ्स के लिए तो हमें टारगेट के लिए मतलब इंतज़ार करना पड़ता है। तो ऐसा नहीं है कि हमने पोजीशन बना लिया तो वहीं से ही stock चलना चालू हो जाएगा, उसके नीचे नहीं आएगा, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। ठीक है ना, हम मार्केट को चला रहे हैं या ना हमारे पास में इतना पैसे हैं, तो हम जैसे मार्केट के साथ में हम पार्टिसिपेट करना चाहिए। जैसे मार्केट में गिरावट तो आएगा ही, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गिरावट नहीं आएगा, तो गिरावट के टाइम पे हमें होल्ड करना भी आना चाहिए, पेशेंस भी होना चाहिए। अगर कोई एक मजबूत stock लेके रखा हुआ है तो उसको होल्ड करना भी जरूरी है। उस टाइम पे अपना व्यू कभी भी चेंज नहीं होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, मैं इतना चीज़ क्यों आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे साथ में हुआ है। पहले शुरुआत में जब मैंने investment किया, शुरुआत में जैसे मैंने swingtrade किया, उसके बाद में मेरे को बहुत सारा लॉस आया। लॉस आने के बाद में फिर काफ़ी साल के बाद में मैं फिर प्रॉफिटेबल बना हूँ। ठीक है, ऐसे ही हर महीने में सैलरी आता गया, सैलरी यहाँ पे डिप्लॉय करते गए, मतलब लॉस होते होता गया। तो ये चीज़ मैं आपके साथ में इसीलिए बता रहा हूँ कि आप पेशेंस भी रखना चाहिए। वही जो जो stock को मैंने सेल किया लॉस में, वही वही stock मेरे को छः महीने के बाद में सब मैं देख के रिग्रेट कर रहा हूँ कि यार अच्छा stock तो मैंने लिया हुआ था, लेकिन उस टाइम पे होल्ड नहीं कर पाया। ओके, इसकी वजह से मेरे को लॉस हुआ। तो इतना मेरे को बताने का वजह क्या, इतना मतलब बात करने की कोई मतलब मीनिंगफुल नहीं है कि ये चीज़ मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, भाषण दे रहा हूँ, ऐसा चीज़ नहीं है कि मैं आपको बताने का वजह यही है ताकि आप भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिले, ताकि आप share जो जो भी स्ट्रांग share में आपने पोजीशन बना के रखा हुआ है उसको होल्ड करेंगे, आपको उस चीज़ में थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा कि होल्ड करने के लिए। वही चीज़ मैं बताने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, मैं अभी दस stock का नाम बताऊंगा, ऐसा नहीं कि दस stock है, बाकी काफ़ी सारा stock भी मेरे चैनल में है जो कि सब फंडामेंटली स्ट्रांग है।
अभी मैंने वैसे काफ़ी सारा जो फ्रेंड्स वही बोल रहे थे कि इसमें पोजीशन बनाया ये है, तो ये सारे दस stock मैंने अभी सिलेक्ट करके बता रहा हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। दस stock में अभी अगर लॉस में है तो आपको बिल्कुल होल्ड करना चाहिए, बेफिक्र होल्ड करना चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ भी इशू नहीं है। देखिए दस stock है और सबसे लास्ट में एक small cap stocks के बारे में बताऊंगा, लास्ट तक आप वीडियो देखते रहिए तो आपको पता चल जाएगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए एच डी एफ सी कंपनी का है, H D F C M C है, बेहतरीन share है। तो इसमें क्या हमें डरने की वजह है, कोई डरने की वजह है क्या? तो इस चीज़ में हमें क्या करना चाहिए, इस टाइम पे हमें होल्ड करना ही चाहिए, होल्ड के सिवाय और कुछ नहीं कर सकते हैं। क्यों मैं बोल रहा हूँ होल्ड करना चाहिए फ्रेंड्स, ऐसा ही टाइम होता है, हमें होल्ड करके चलना चाहिए। देखिए यहाँ पे भी एक ऐसा एक टाइम आया था, छः महीना तक या छः महीना आठ महीना तक कंसोलिडेशन चलता रहा। तो ऐसा टाइम पे हमारे पास में कोई ऑप्शन नहीं है, या तो फिर हम भगवान नहीं है कि हमें पता चल जाएगा, हमें होल्ड करना ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ऐसा टाइम पे हमें होल्ड करना ही है और रिवार्ड बहुत अच्छा रिवार्ड मिलेगा फ्रेंड्स, इतना अच्छा रिवार्ड मिलेगा तो आप सोच भी नहीं सकते। ये stock रॉकेट बन जाएगा, ठीक है। एक साल के अंदर में ये जाके आठ से दस हज़ार का प्राइस दिखा सकता है आपको, ओके। जैसे यहाँ पे जैसा सिचुएशन हुआ था सेम सिचुएशन आपको देखने मिलेगा, ठीक है। यहाँ से तीन हज़ार से जब भागना चालू करेगा रॉकेट बन जाएगा, ये share जाके सात आठ हज़ार तक चला जाएगा। तो उस टाइम पे आप लोग भागते रहेंगे कि stock को पकड़ने के लिए, उस टाइम पे नहीं होगा। तो आप अगर पोजीशन बनाइए, मतलब आपने बना के रखा हुआ है तो होल्ड कीजिए। और मैं ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकता हूँ आपको, क्योंकि मेरे साथ में भी वही मैं वही हो रहा है, क्योंकि मैंने भी होल्ड करके रखा हुआ है, क्योंकि मेरे को मालूम है ये stock एक दिन रॉकेट बनेगा, उस टाइम पे पोजीशन बनाने से क्या फ़ायदा है। अभी से पोजीशन बना के रखा हुआ है, क्या मुश्किल है, अभी बहुत बेहतरीन मौका है। मैंने तो पहले से बना के रखा हुआ है, अभी भी और भी अक्यूमुलेट किया हूँ। मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि आप कीजिए, आप अपने हिसाब से स्टडी करके कर सकते हैं। पहला stock यही था H D F C M C. देखिए कंपनी में कोई प्रॉब्लम है क्या, डेट फ्री कंपनी है, प्लेज नहीं है और प्रॉफिटेबल कंपनी है। आर ओ सी देखिए कितना बेहतरीन है। ये सारा पैरामीटर आप जाके चेक कर लीजिए, अगर मैं बोल रहा हूँ कुछ गलत बोल रहा हूँ तो। यहाँ पे देखिए दूसरी कंपनी है वर्लपूल है, बेहतरीन कंपनी है, हाँ मल्टीनेशनल कंपनी है, क्या मुश्किल है इसके साथ में। आप अगर लॉन्ग टर्म की चार्ट देखेंगे तो आपको मतलब पूरा मज़ा आ जाएगा, पूरा मज़ा आ जाएगा। देखिए क्या लॉन्ग टर्म का चार्ट बना के रखा हुआ है, करोड़पति बना के रख दिया सब लोगों को। अभी थोड़ा दिन अगर थोड़ा सा कंसोलिडेशन में गया है तो इसका मतलब थोड़ी है कि हम stock में से निकल जाएंगे, ऐसा नहीं होता है फ्रेंड्स। अगर आप stock market में stock को होल्ड करके नहीं रख सकते हैं, मैं आपको वही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, तो फिर आप म्यूचुअल फंड में पैसा भी मत लगाइए, या फिर ये काम कीजिए आप डायरेक्टली एफडी में लगा दीजिए, ठीक है। मेरी बात बुरा लग सकता है लेकिन मेरा ओपिनियन वही है, क्योंकि मैं भी जब, जब मैं भी जब लॉस में हूँ, जब सारे आदमी पूरा पूरा मार्केट जब अभी गिरावट चल रहा है, तो उस टाइम पे आप बोलेंगे कि नहीं ऐसा नहीं होता है, हम होल्ड नहीं कर सकते, ऐसा कैसे होगा, होल्ड करना ही पड़ेगा। ये सिचुएशन है। अगर पैसा आपको कमाना है, सालाना तीस चालीस परसेंट का पैसा कमाना है पोजीशनिंग trading करके, तो आपको होल्ड करना भी आना चाहिए। बेहतरीन कंपनी है, अगर आप लॉस में निकल जाएंगे क्या फ़ायदा है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे देखिए एक बेहतरीन कंपनी है, कंपनी में क्या प्रॉब्लम है, देखिए debt debt free company excellent है, सुपर है। यहाँ पे देखिए प्लेज बिल्कुल है ही नहीं, कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी, आरओसी देखिए 17 है आरओसी, और क्या चाहिए आपको? आप फिर भी क्यों डर रहे हैं? आपको बिंदास होल्ड करके रखिए, कोई मुश्किल नहीं, छः महीने में आपको डबल करके देगा, ठीक है, बेहतरीन रिटर्न आपको मिलेगा, टेंशन मत लीजिए। अभी देखिए तीसरा कंपनी देखिए सिम्फोनी, हर किसी का घर में सिम्फोनी का कूलर है, फिर भी हम डर रहे हैं। डरना नहीं चाहिए फ्रेंड्स, ये एक मौका होता है। सिम्फोनी देखिए, सिम्फोनी क्या प्रॉब्लम है सिम्फोनी में? वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन अगर, अगर हम नहीं, ये चीज़ आपको बुरा लगेगा तो मेरे को माफ़ कीजिएगा। अगर हम कोई एक मोबाइल लेने जा रहे हैं, मोबाइल अगर एक मोबाइल खरीदने के लिए हम एक महीने से सोचते हैं, ठीक है, एक महीने से सोच के एक मोबाइल खरीद के आते हैं, दस रुपये का, सॉरी दस हज़ार रुपये का मोबाइल, बीस हज़ार रुपये का मोबाइल, पचास हज़ार रुपये का मोबाइल के लिए हम एक एक महीना सोचते रहते हैं। लेकिन जब Stock Market में investment की बात आता है, हम लोग थोड़ा सा खुद का भी रिसर्च नहीं करते हैं। हाँ, अगर रिसर्च करके लिए भी हैं, लेकिन जब stock प्राइस मेरा प्राइस से अगर दस परसेंट बीस परसेंट नीचे आ जाता है, उस टाइम पर हम डर जाते हैं, अरे यार हमने गलत stock में एंट्री ले लिया, एग्जिस्ट मार देते हैं। ऐसा नहीं है, लॉस में सेल करना नहीं है। जब रिसर्च करके आपने लिए हैं तो रिसर्च पे आपका रिसर्च पे पूरा स्टैंड भी बराबर होना चाहिए। कोई एक stock में आपने investment नहीं किया है, आपका portfolio में दस stock रहेगा, पंद्रह stock रहेगा, एक stock में अगर फिर भी अगर लॉस हो गया, येस बैंक जैसा हालत हो गया, साढ़े चार सौ चार सौ रुपये से गिर के अगर आप बारह रुपये हो गया, बाकी तो stock आपको कमा के दिया ना, तो एक stock पे थोड़ी आपने भरोसा करके रखा है, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर मोबाइल लेते हैं पचास हज़ार पचास हज़ार रुपये के लिए आप एक महीने से आप रिसर्च कर रहे हैं, एक गाड़ी लेते हैं पाँच दस लाख का गाड़ी लेते हैं, उसको एक साल से आप रिसर्च करते हैं। जब Stock Market में लाखों रुपए लगाते हैं, दस लाख बीस बीस लाख जब लगाते हैं, उस हिसाब से रिसर्च भी कीजिए फ्रेंड्स। मेरा बताने का वजह वही है, क्योंकि खुद का पैसे अगर नुकसान होगा तो आपको ही होगा, थोड़ा सा रिसर्च भी करना जरूरी होता है उसके। ओके फ्रेंड्स, यही मेरा एक चीज़ बताना था। तो इस हिसाब से देखिए, अभी देखिए आईसीसीआई, आईसीसीआई लोम्बार्ड है, ये कंपनी में कोई बुरा है क्या? जब जिस टाइम पे भागता है पूरा रॉकेट बन जाता है, उस टाइम पे आप आएंगे एंट्री करने के लिए, कैसे होगा? उस टाइम पे नहीं है। आपको जब गिरावट में मिले उस टाइम पे एंट्री करके रहिए, आप बिल्कुल शांत दिमाग में बैठिए, कोई मुश्किल नहीं है। जितना गिरावट हो, कंपनी शानदार कंपनी, आराम से बैठिए, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। आईसीसीआई लोम्बार्ड अगर देखने जाएंगे, यहाँ पे जाके देख लीजिए, आईसीसीआई लोम्बार्ड बहुत बेहतरीन कंपनी है, बढ़िया से आपने पोजीशन बना के रखे हुए हैं, क्यों फिर डर रहे हैं आप? डरने का नहीं है। यहाँ पे देखिए डेट फ्री कंपनी है, कोई कंपनी में प्रॉब्लम है, प्रमोटर प्लेज है, कुछ भी नहीं है, प्रॉफिटेबल कंपनी है, आरओसी है 27 का, फिर प्रॉब्लम क्या है? लार्ज कैप कंपनी है, फिर भी प्रॉब्लम क्या है? होल्ड कीजिए, बिंदास होल्ड कीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। रॉकेट बनेगा जब उस टाइम पे आप फिर आराम से आराम से फिर एंजॉय कीजिए, ठीक है। उस टाइम पे आपको एंजॉय करना रहता है, लेकिन अभी क्या पीरियड में आप होल्ड करके चलिए। ओके फ्रेंड्स, अभी नेक्स्ट देखिए, H D F C life, क्या प्रॉब्लम है stock में? कुछ भी प्रॉब्लम नहीं। प्रमोटर बिंदास प्रमोटर है, मतलब पूरा मार्केट ट्रस्ट करता है उनके ऊपर, एच डी एफ सी ग्रुप के ऊपर और बजाज फाइनेंस के ग्रुप के ऊपर। बजाज फाइनेंस ग्रुप अभी रॉकेट बना हुआ है, लेकिन कुछ दिन के बाद में H D F C group rocket बनेगा, उस टाइम पे आप एंजॉय कीजिए, क्या मुश्किल है। ठीक है, गिरावट के टाइम पे खरीद करके रखिए और जहाँ पे रॉकेट बनेगा उस टाइम पे आप मजा लीजिए, और क्या प्रॉफिट बुक करके आराम से पैसा कमाइए। ठीक है, एक एच डी एफ सी हो गया। उसके बाद में देखिए एस्ट्राजेनेका, एस्ट्राजेनेका में क्या प्रॉब्लम है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब stock, stock जब हंड्रेड परसेंट भागता है उस टाइम पे थर्टी परसेंट करेक्शन आना लाजमी है। अगर करेक्शन नहीं आएगा तो फिर हम कैसे खरीदेंगे इतना बढ़िया बढ़िया stock को। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए कोटक महिंद्रा जो multibagger रिटर्न बना के दिया है, जिसने करोड़पति बना के दिया है, उस कंपनी में अभी करेक्शन चल रहा है, फिर भी हम अगर डरेंगे कैसे होगा। ये ड्राइंग को मैं निकाल देता हूँ। तो इसलिए आप डरिए मत, ठीक है, आप डरिए मत, आपको बेहतरीन मौका है। आप पोजीशन बना के रखे हुए हैं तो बढ़िया है, अगर पोजीशन नहीं बनाए पोजीशन बनाइए बिंदास, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट चलिए, यहाँ पे पेट्रोनेट है, large cap stock है, इसमें क्या डरने का है हमें, बिल्कुल डरने का नहीं। आप बिंदास पोजीशन बनाइए, आपको बिंदास प्रॉफिट मिलेगा। ओके, मेरा बताने का वजह वही है, मोटिवेट करने का वजह वही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है stock में। यहाँ पे देखिए हनीवेल ऑटोमेशन है, अगर किसी के पास में एक्स्ट्रा पैसे है, सरप्लस मनी है, आप ये चार्ट देख लीजिए कितना बेहतरीन चार्ट है। 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आता है, उसी टाइम पे पोजीशन बनाना रहता है। जब ऑल टाइम हाई पे चला जाएगा उसी टाइम पे निकल जाना होता है। ये किसी को बताने का चीज़ नहीं होता। यही चीज़ के लिए, यही stock आपका नाम बताने के लिए आप मेंबरशिप लेते हैं और उसके लिए भी पैसे देना पड़ता है, दस हज़ार बीस हज़ार जो कि सालाना देना पड़ता है। तो ये फ्री में है, मतलब देखिए बेहतरीन गेन है, एक बढ़िया सा गेन मिलेगा आपको। 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ गया, आपने ले लिया और यहाँ पे ऑल टाइम हाई के पास चला जाएगा और प्रॉफिट बुक कर लीजिए, बेहतरीन गेन आपको मिल जाएगा। उसके बाद में देखिए ये कंपनी में कोई प्रॉब्लम है क्या? अगर आप जाके देखते हैं हनीवेल ऑटोमेशन, जाके देखिए कोई प्रॉब्लम है, गिरावट हुआ, एक प्रॉब्लम का कोई वजह है, प्रमोटर प्लेज है, देखिए प्रमोटर प्लेज नहीं है, डेट फ्री कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है, एक्सलेंट कंपनी है। तो सोच के चलिए, जो कंपनी जिसका प्रमोटर बिल्कुल कंपनी मतलब डेट बोरोइंग बिल्कुल जो कंपनी के ऊपर नहीं है, तो सोचिए कंपनी कितना एक्सीलेंसी से चला रहे होंगे, उनके जो, जो चेयरमैन है, जो कंपनी का प्रमोटर है, कितना बेहतरीन है, उतना सोच के चलिए। लार्ज कैप कंपनी है, क्या डरने का वजह है? कोई डरने का वजह नहीं, बिंदास होल्ड कीजिए। यहाँ पे देखिए जंक्शन कंट्रोल है, जो कि एच वी ए सी सिस्टम में काम करता है, मतलब हीट एंड वेंटिलेशन में काम चलता है। क्योंकि मैं इसी फील्ड में जुड़ा हुआ हूँ, मेरे को मालूम है जंक्शन कंट्रोल के बारे में, बहुत बेहतरीन कंपनी है। ओके, एम एन सी कंपनी है, सारे पूरा वर्ल्ड में इनका काम चलता है, दुबई में, सऊदी में, कतर में, हाँ, हर एक गल्फ कंट्री में इनका एच वी ए सी सिस्टम का डक्टिंग वगैरह लगता है, एच यू लगता है, कनेक्शन सब पूरा बेहतरीन कंपनी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, एम एन सी कंपनी है। ठीक है, ऐसे टाइम पे ही हमें पोजीशन बनाना होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। ओके फ्रेंड्स, और जो लास्ट लास्ट कंपनी जो मैं बताना जा रहा हूँ वो कंपनी का नाम है, यहाँ पे देखिए फाइन ऑर्गेनिक। वो एक क्या मतलब उसके लिए भी काफ़ी सारा फ्रेंड का क्वेरी है कि उसमें क्या करना है। देखिए फाइन ऑर्गेनिक ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। देखिए 200 डे मूविंग एवरेज के पास में आ रहा है, जो जिसने 200 डे मूविंग एवरेज के पास में पोजीशन बनाया उसने बहुत बेहतरीन गेन लिया है यहाँ से, वो अभी वहाँ तक आ रहा है। अगर देखिए कंपनी के ऊपर डेट है क्या, हम अगर डर रहे हैं तो क्यों डर रहे हैं, फाइन ऑर्गेनिक में क्या प्रॉब्लम है, हम क्यों डर रहे हैं। देखिए देखिए कंपनी का आरओसी है 21 का, और यहाँ पे देखिए डेट तो बिल्कुल है ही नहीं, 12% डेट है, और यहाँ पे देखिए प्रमोटर प्लेज बिल्कुल जीरो है। तो डरने का क्या वजह है, यही तो टाइम होता है हमें पोजीशन बना के अच्छा गेन लेने का। ओके फ्रेंड्स, तो यही बस मेरे को बताना था। कुछ stock के नाम है जो कि आप बिंदास होल्ड कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिवार्ड मिलेगा। रिस्क अगर लिए हैं stock market में एंट्री करके, रिवार्ड भी बेहतरीन आपको मिलेगा, लेकिन आपको इसी टाइम पे पेशेंस के साथ में होल्ड करना ज़रूरी है। अगर पेशेंस रखेंगे बहुत अच्छा रिवार्ड भी आपको मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, मेरा बताने का वजह वही था। अगर मैंने कुछ गलत बोला हूँ तो मेरे को माफ़ कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, अगर चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए, ताकि उनको भी पता चलेगा stock में अगर उन्होंने पोजीशन बना के रखे हुए हैं तो बिंदास होल्ड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन बाकी डिसीजन आपको लेना है, क्योंकि पैसे आपका है, डिसीजन भी आपको लेना रहेगा। अगर फ़ायदा होगा तो आपको होगा, अगर प्रॉफिट होगा तो सॉरी लॉस होगा तो आपको होगा। ओके फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बना दिया है, वो भी जाके देख सकते हैं उस stock में क्या आपको करना चाहिए। दो वीडियो अभी आज के चैनल में पड़ा हुआ है, एक तो डीसीबी है और एक रिस्की share है, और एक रिस्की है, जो रिस्क टेकर है वो stock को stock के बारे में सोच सकते हैं। Okay friends, thank you very much friends for watching this video, इतना टाइम देने के लिए थैंक यू वेरी मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।